हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ स्वप्निल और ZaikaStreet में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बैगन की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, बट आप एक बार मेरी तरह से बना के देखिए, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बिना देर के रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें मैं दो टेबलस्पून कड़वा तेल ऐड कर रही हूँ। आप जो भी तेल घर में यूज़ करते हैं आप उसको ऐड कर सकते हैं। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब सबसे पहले हम सब्जियों को हल्का सा फ्राई करेंगे, जिसके लिए आप देख सकते हैं कि मैंने सब्जियों को बहुत छोटा नहीं काटा है, थोड़ा बड़ा ही काटा है। तो आप बैगन और आलू को थोड़ा बड़ा बड़ा ही काटिएगा। अब मैं इसमें दो medium साइज़ के आलू ऐड कर रही हूँ, जिनको मैंने वेजेस में काट लिया है। ये देखिए, आलू भी मैंने बड़े बड़े काटे हैं। अब हमें आलूओं को तब तक फ्राई करना है जब तक ये हल्के ब्राउन नहीं हो जाते हैं। फ्लेम मेरी हाई पे है। आप इनको बीच बीच में चलाते रहिएगा ताकि ये दोनों साइड से ब्राउन हो। ये देखिए, इस टाइम मेरे आलू हल्के ब्राउन हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें बैगन भी ऐड कर रही हूँ। मैंने एक बड़े साइज़ का बैगन लिया था और उसको भी बड़ा बड़ा काट लिया है। अब हम दोनों चीज़ों को तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसमें अच्छे से ब्राउन स्पॉट्स नहीं आ जाते हैं। ये देखिए, मेरे आलू और बैगन दोनों ही हल्के हल्के ब्राउन हो गए हैं। तो अब हम इन्हें ढक कर कुक करेंगे ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। इसमें लगभग चार से पाँच मिनट का समय लगेगा लो फ्लेम पर, लेकिन आप इसे दो से तीन मिनट के बाद एक बार चला लीजिएगा ताकि ये जले ना। तीन मिनट हो गए हैं, चलिए एक बार मिला लेते हैं और फिर से इसको ढककर दो से तीन मिनट के लिए कुक करेंगे। आइए, जब तक हमारे आलू और बैगन फ्राई हो रहे हैं, हम लहसुन और मिर्च को भी कूट कर रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने ये एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और स्वाद अनुसार हरी मिर्च। सब चीज़ों को हम अच्छे से कूट लेंगे। आइए एक बार सब्ज़ी को भी चेक कर लेते हैं कि वो गल गई है या नहीं गली है। मेरी सब्ज़ी अच्छे से गल गई है और आप देख सकते हैं आलू और बैगन दोनों पे ही ब्राउन स्पॉट्स आ गए हैं।
अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिए और इस सब्ज़ी को किसी और प्लेट में खाली कर लीजिए। अब इसी कढ़ाई में मैं एक चम्मच ऑयल और डाल रही हूँ। ऑयल को अच्छा सा गर्म होने देंगे। मेरा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया। अब मैं इसमें एक चौथाई चम्मच हींग डाल रही हूँ, आधा टीस्पून ज़ीरा। दोनों को अच्छे से चटकने देंगे। अब मैं इसमें एक बड़ी प्याज ऐड कर रही हूँ, जिसको मैंने बहुत ही बारीक काटा है। अगर आप चाहें तो आप ग्राइंडर में डालकर इसका प्योरी भी बना सकते हैं, बट मैंने इसको बहुत ही महीन काटा है। अब हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक ये लाइट ब्राउन नहीं हो जाती है। अब मेरी प्याज हल्की सी भूरी हो चुकी है तो मैं इसमें अपना ginger और garlic जो हमने कूट कर रेडी किया था वो ऐड कर देंगे। लगभग दो से तीन मिनट के लिए हम इसे और ब्राउन कर लेंगे। आइए जब तक हमारी प्याज ब्राउन हो रही है, हम इसका स्पाइस मिक्स बनाकर रेडी कर लेते हैं। ये मैंने एक कटोरी ली है और इसमें मैं तीन चौथाई कटोरी पानी ले रही हूँ। अब इसी में हम कुछ मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैं आधा टीस्पून ज़ीरा और सौंफ का powder ऐड कर रही हूँ। आधा छोटी चम्मच किचन किंग, आप कोई भी सब्ज़ी मसाला ऐड कर सकते हैं। एक बड़ा चम्मच कश्मीरी मिर्च और एक बड़ा चम्मच धनिया powder. सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और लीजिए हमारा स्पाइस मिक्स बनकर तैयार है। चलिए अब अपनी प्याज की तरफ चलते हैं। ये देखिए हमारी प्याज अच्छे से ब्राउन हो चुकी है। एक बार मिक्स करके इसमें अपना स्पाइस मिक्स डाल दीजिए। इसको मिक्स कर लीजिए। और अब मैं इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी powder डाल रही हूँ। मैं इसको मसालों के साथ डालना भूल गई तो मैंने अब डाला है। अब हम इसे ढककर लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए कुक करेंगे। तीन मिनट हो गए हैं, चलिए चेक करते हैं। ये देखिए हमारे मसाले ने अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है। एक बार इसको मिक्स कर लीजिए। अब मैं इसमें एक बड़े टमाटर की प्यूरी ऐड कर रही हूँ, जस्ट मैंने इसे ग्राइंडर में डालकर चला लिया है। स्वाद अनुसार नमक डाल दीजिए। अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए।
अब हम मसालों को ढककर तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक करेंगे। जिस जार में हमने टमाटर पीस के रेडी किया था, उसमें लगभग आधा कटोरी पानी डालिए और उसको अच्छे से क्लीन करके इसमें ऐड कर दीजिए। मिक्स कर लीजिए एक बार। और अब हम इसमें अपने फ्राइड आलू और बैगन ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर दीजिए सब चीज़ों को। और अब इसे ढककर आठ से दस मिनट के लिए हम लो फ्लेम पर कुक करेंगे। आप इसको बीच बीच में चलाते रहिएगा। मुझे सब्ज़ी को कुक करते हुए लगभग आठ से दस मिनट हो गए हैं। चलिए चेक करते हैं। आप इस टाइम एक बार चेक कर लीजिए कि आपकी सब्ज़ी अच्छे से गली है या नहीं। मेरी सब्ज़ी अच्छे से गल चुकी है तो मैं इसमें आधा टीस्पून garam masala ऐड कर रही हूँ। दो टेबलस्पून हरी धनिया। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और लीजिए, हमारी सब्ज़ी सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। चलिए इसको सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरे इस आलू बैगन की रेसिपी? अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। चलिए फिर जल्द ही मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।